हेलो साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हैं आप सब दोस्तों? ये क्लास है Bed 2nd year की, जिसमें आज हम पढ़ेंगे कि एक अच्छे अध्यापक के अंदर कौन-कौन से गुण होने चाहिए, क्या qualities होनी चाहिए एक अच्छे teacher के अंदर। तो ये चीज़ें आज हम बहुत ही डिटेल से पढ़ेंगे, तो आप क्लास में अंत तक बने रहिएगा। और जो भी लोग वीडियो को देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक शेयर कर देंगे और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, देखेंगे कि ऐसे कौन-कौन से गुण हैं जो एक teacher के अंदर होने चाहिए। आज हम ये जानेंगे कि अध्यापक के गुण क्या हैं और अगली क्लास में जो इसके बाद जो क्लास आएगी उसमें हम पढ़ेंगे अध्यापक की भूमिका क्या होनी चाहिए विद्यालय में और अध्यापक के कर्तव्य क्या होने चाहिए। तो आज पढ़िएगा बहुत ही डिटेल से अध्यापक के गुणों के बारे में। देखिए, एक teacher में बच्चों को समझने की शक्ति होनी चाहिए कि वह बच्चों के अंदर जो भी चल रहा है वो समझ सके, बच्चा कितना पढ़ सकता है, उसके अंदर कितनी योग्यता है ये समझ सके और उनके साथ उचित रूप से कार्य करने की क्षमता भी होनी चाहिए। एक teacher के अंदर शिक्षण की योग्यता होनी चाहिए, जो भी चीज़ें वो पढ़ा रहा है उसकी योग्यता रखता हो, उसे अच्छे से उस पर उसकी पकड़ हो, उस विषय पर कार्य करने की इच्छा शक्ति होनी चाहिए और सहकारिता, ये सारे गुणों की अपेक्षा एक अध्यापक से की जाती है कि मतलब ये सारे गुण होने चाहिए। तो यहाँ पर देखिएगा, पहला गुण ये हो जाता है अध्यापक का कि वह व्यक्ति चरित्रवान होना चाहिए। एक अच्छा अध्यापक चरित्रवान होना चाहिए। देखिए, आज भारत के सम्मुख या सामने चारित्रिक संकट सबसे बड़ी समस्या है। सभी प्रकार से मानवीय मूल्यों का ह्रास हो रहा है और इस स्थिति में उचित क्या है कि अध्यापक अपने अंदर या स्वयं के अंदर क्या लाए, चारित्रिक गुणों का विकास करे। प्राचीन ऋषियों और गुरुओं के उदाहरण उन्हें उचित दिशा में निर्देश दे सकते हैं। मतलब ये है कि जो teacher हैं वो प्राचीन ऋषि मुनियों के उदाहरण को देखें, उनके बारे में पढ़ें, उनके जीवन परिचय के बारे में पढ़ें, तो इससे क्या होगा, उन्हें लाभ होगा। अध्यापक को यह सदैव ध्यान में रखना चाहिए कि उनका संपूर्ण कार्य व्यापार श्वेत वस्त्र के समान है, जिस पर अगर कालिक का एक भी छींटा लग जाएगा तो इससे क्या होगा कि उन्हें समाज और विद्यार्थी की दृष्टि में एक अध्यापक नीचा गिर सकता है। तो ये चीज़ें एक अध्यापक को ध्यान में रखनी चाहिए, उसे अपने चरित्र पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। ये पहला गुण हो गया। अगला है कि व्यवसाय के प्रति निष्ठावान होना चाहिए एक अध्यापक को। सामान्य रूप से अध्यापक की वृत्ति को वे ही लोग ग्रहण करते हैं जो अपने उद्देश्य की प्राप्ति में असफल हो जाते हैं। रुचिपूर्ण अध्यापक बनने की प्रवृत्ति बहुत कम लोगों में देखी जाती है कि लोग, कुछ अध्यापक ऐसे हैं जिनको उस क्षेत्र में रुचि ही नहीं है, वो अध्यापक तो बन गए हैं लेकिन उन्हें ना पढ़ाने में रुचि है, ना बच्चों को समझने में रुचि है, ना बच्चों के साथ रहने में रुचि है। तो ऐसा अध्यापक नहीं चाहिए समाज को। ऐसा अध्यापक होने चाहिए जो बच्चों में रुचि ले सके और अपने पढ़ाने की योग्यता में रुचि ले सके, हर एक चीज़ों को अच्छे से पढ़ाए, रुचिपूर्ण तरीके से पढ़ाए।
अध्यापन के प्रतिनिष्ठा के अभाव में अध्यापक सदैव ही अपने कार्य में असफल होता रहेगा। अगर उसे रुचि नहीं होगी तो वह क्या होगा, हमेशा फेल होगा और वह विद्यार्थियों को कुछ भी नहीं दे पाएगा, कुछ सिखा नहीं पाएगा। निष्ठावान शिक्षक से ही विद्यालय और समाज का कल्याण होता है। इसलिए एक शिक्षक को क्या होना चाहिए, अपने शिक्षण के प्रति, अपने व्यवसाय के प्रति निष्ठावान होना चाहिए। अगला गुण है आशावादी दृष्टिकोण का होना चाहिए। तो प्रत्येक अध्यापक को चाहिए कि वह जीवन के सभी क्षेत्रों में आशान्वित हो। नैराश की स्थिति में पहुंचने के अनेक कारण हमारे अध्यापकों के समान हैं, सम्मुख है, परंतु धैर्यपूर्वक संकल्प के द्वारा इन कारणों को दूर किया जा सकता है। जो अध्यापक निराश हो जाते हैं वह तेजहीन भी हो जाते हैं। आशावादी होने की स्थिति में ही वह अपने विद्यार्थियों में आशा का संचार कर सकते हैं। जब टीचर ही आशावादी नहीं होगा, आशावादी दृष्टिकोण का नहीं होगा, तो वह बच्चों में आशा कैसे जगा पाएगा या फिर उन्हें कैसे मोटिवेट कर पाएगा, कैसे उन्हें आशावादी बना पाएगा। तो इसलिए एक शिक्षक को ही चाहिए कि सबसे पहले वह अपना दृष्टिकोण आशावादी रखे। अगला है गुण विशेष विषयाधिकार का। तो अध्यापक का अपने संबंधित विषय पर जो भी वो पढ़ा रहा है, जो सब्जेक्ट, उस पर पूरा अधिकार हो, बहुत अच्छे से उसे उस सब्जेक्ट का ज्ञान हो। छात्रों को कभी भी अंधकचरा, अधकचरा या फिर अपूर्ण ज्ञान ना दिया जाए, मतलब ना ही गलत चीज़ें पढ़ाई जाए और ना ही अधूरी चीज़ें पढ़ाई जाए। अगर आप कोई बच्चों को कुछ पढ़ा रहे हो, आपका कोई सब्जेक्ट हो, तो उस पर सबसे पहले ये ज़रूरी है कि एक टीचर पहले खुद उस विषय के अंदर इतना पढ़ ले, इतना जान ले कि उसे पढ़ाने में कोई दिक्कत ना हो और ऐसा पढ़ाए कि बच्चों को हर एक चीज़ें समझ में आ जाए। तो इससे क्या होगा, अगर शिक्षक का ही अपने विषय पर नहीं पकड़ होगी तो इससे बच्चे खतरे में हो जाएंगे और बच्चों का भविष्य जो है वो खतरे में पड़ जाएगा। अगला गुण विनोद प्रियता का। तो शिक्षक को हंसमुख अर्थात विनोदी होना एक सीमा के भीतर उसके शिक्षण एवं व्यवहार में प्राणवत्ता ला देता है। प्रत्येक दिन का पाठ सरल वातावरण में समाप्त होना चाहिए। विद्यार्थियों को उसका शिक्षण कहीं उबाऊ ना प्रतीत हो रहा है, इसका ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे ऊब ना जाएं। जो आप पढ़ा रहे हो इतना इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ाओ कि बच्चे ऊबने ना लगें, बल्कि क्या हो कि बच्चे बहुत अच्छे से, बहुत ही सरल तरीके से सीख सके, खेल कूद में ही बच्चों को सिखाया जा सके। तो एक टीचर को ऐसा होना चाहिए। अगला है कि शिक्षण विधियों का ज्ञान होना चाहिए। समुचित ज्ञान उपयुक्त शिक्षा विधि के अभाव में प्रभावशाली ढंग से छात्रों को नहीं दिया जा, जा सकता है। अगर आपके पास, मान लीजिए आपको हर एक चीज़ें पता है, आपका अपने विषय पर पकड़ भी बहुत अच्छी सी है एक, एक शिक्षक का, लेकिन जब आप उस विषय को पढ़ाना ही नहीं जान रहे हो कि कैसे मुझे पढ़ाना है, जब तक उन विधियों का ही पता नहीं लगेगा, जो टीचिंग मेथड्स हैं उनके बारे में ही एक शिक्षक नहीं जानेगा, तो बच्चों को कितना भी वो रटा दे वो अच्छे से समझा नहीं पाएगा और बच्चे क्या होंगे, उबने लगेंगे। तो एक ये शिक्षक को यह जरूरी है कि उसे सबसे पहले टीचिंग मेथड या शिक्षण विधियों का ज्ञान होना चाहिए। अगला है छात्रों के प्रति स्नेह संबंध रखना। अपने छात्रों को, देखिए यहाँ पर छात्रों होगा तो अपने छात्रों को निकट से जानना, उनकी कठिनाइयों को समझना, उनके प्रति मर्यादित व्यवहार करना और उन्हें विद्यालय पितृसा स्नेह प्रदान करना। मतलब पितृसा जो पिता के समान या माता के समान, अगर कोई लेडी टीचर है या फिर कोई जेंट टीचर है तो उसे चाहिए कि माता पिता के समान ही बच्चे को ध्यान दे और उसका हर एक उसकी समस्या को जानने का प्रयास करे और मर्यादित व्यवहार करे। प्रत्येक अध्यापक के व्यक्तित्व की एक मुख्य विशेषता होनी चाहिए बच्चों को स्नेह प्रदान करना। छात्र पर अध्यापक में परस्पर का संबंध जितना ही दृढ़ होगा, शिक्षण कार्य उतना ही अवरोधक माना जाएगा। छात्रों को अनुशासन में रखने का यह सबसे बड़ा प्रयास है। तो कुछ चीज़ें यहाँ पर मिसप्रिंट हुई हैं, आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। जैसे यहाँ पर प्रयास होगा, अवरोधक मानना होगा, तो ये चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखनी है। और यहाँ पर क्या था कि अध्यापक का ये गुण है कि छात्रों के प्रति स्नेह बनाए रखे। अगला गुण है अधिवासी का। तो अध्यापक को सदैव अपने कार्य में शिथिलता और आलस्य के स्थान पर परिश्रम को महत्व देना चाहिए, आलस्य नहीं करना चाहिए। परिश्रमी शिक्षक शीघ्र ही प्रधानाध्यापक, अध्यापकों और सभी छात्रों के बीच बीच आदर और विश्वास का पात्र बनते हैं। इसलिए एक अध्यापक को कभी भी आलस्य नहीं करना चाहिए, हमेशा परिश्रम पर जोर देना चाहिए। अगला है सांवेगिक सांवेगिक संतुलन रखना। तो कक्षा में और कक्षा के बाहर अध्यापक को प्रतिकूल परिस्थितियों में सदैव अपने संवेगों पर नियंत्रण रखना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई टीचर जो है वो अचानक से गुस्सा हो जाए और सभी बच्चों को मारने लग जाए, तो ऐसे नहीं करना है। ना ही बहुत ज़्यादा खुश होना है कि ठठाके मार के हंसने लगे, ना ही बहुत ज़्यादा अपने आप को मतलब भावनाओं में नहीं बहना है। कहने का ये मतलब है अपने संवेगों पर नियंत्रण रखना है। कैसी भी परिस्थिति आ जाए बहुत ज़्यादा खुश नहीं होना है, बहुत ज़्यादा दुखी भी नहीं होना है। ना फिर ऐसा हो कि कोई ऐसी परिस्थिति आ गई कि बच्चों के सामने ही आप रोने लग जाओ, तो ऐसा एक टीचर को नहीं बनना है, अपने संवेग पर नियंत्रण रखना है। सांवेगिक अस्थिरता से प्रस्त अध्यापक चिड़चिड़े और हास्यास्पद व्यक्तियों वाले हो जाते हैं और संवेगों पर नियंत्रण प्राप्त करने वाले अध्यापक प्रायः गंभीर प्रकृति के हुआ करते हैं। एक अध्यापक को क्या होना चाहिए, गंभीर प्रकृति का होना चाहिए। अध्यापक को बालकों के संवेगों को ठीक से समझना चाहिए।
अगला गुण है कि शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए। तो वर्तमान शिक्षा में मनोवैज्ञानिक प्रवृत्ति का विकास निरंतर होता जा रहा है। अध्यापक के लिए यह आवश्यक है वो कुछ छात्रों के व्यक्तित्व विकास के लिए बाल मनोविज्ञान मतलब बालक के मन का जो विज्ञान है उसके समस्त बात, बातों की विस्तृत जानकारी रखे, अर्थात बाल मनोविज्ञान का जो विषय है उसे बहुत अच्छे से पढ़े। अगला है अध्ययनशील प्रवृत्ति का होना। तो सदैव अध्याप अध्ययनशील बने रहना एक अध्यापक का अच्छा गुण माना जाता है। जो Teacher होता है वो सदैव अध्ययनशील रहे, हमेशा पढ़ता रहेगा और नई नई चीज़ों का उसे ज्ञान होता रहेगा, तो नई नई चीज़ें भी बच्चों को सिखाता जाएगा। तो अध्यापक को अध्ययनशील प्रवृत्ति का होना चाहिए। अगला गुण है कि भारतीय संस्कृति और परंपरा का भी ज्ञान होना चाहिए। प्रत्येक भारतीय शिक्षक को अपनी सांस्कृतिक धरोहर और उसके मूल तत्वों का ज्ञान होना चाहिए। अगला गुण है स्वस्थ आदतें और सरल स्वभाव। तो अध्यापक सदैव गंदी आदतों तथा धूम्रपान इन सभी चीज़ों से अपने आप को बचाए रखे, कभी भी धूम्रपान ना करे या फिर कोई भी गंदी आदत आदत ना बनाए। विद्यालय नियमित समय पर आए और नियम पूर्वक अपना कार्य पूरा करना ही उसकी एक आदत होनी चाहिए। तो क्या करे अध्यापक कि उसका स्वास्थ्य अपने पहले तो अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दे और आदतें और सरल स्वभाव उसका होना चाहिए, इस चीज़ पर ध्यान देना है। एक Teacher को ऐसा होना चाहिए, ये उसका एक महत्वपूर्ण गुण है। अगला गुण है कि पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं में रुचि लेना। अध्यापक का संबंध कक्षा शिक्षण से ही ना होकर के विद्यालय में संपन्न होने वाली पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं से भी होना चाहिए। अब ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होना चाहिए एक Teacher को कि हमेशा वह बस पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, बच्चों को कुछ और भी सिखाए। जब बच्चों को कुछ कैसे सिखाएगा पढ़ाई के अलावा, जैसे खेल कूद में रुचि लेना है या फिर कोई कार्यक्रम हो रहा है, सांस्कृतिक कार्यक्रम विद्यालय में, तो उसमें भी रुचि ले। जब एक Teacher को ही ऐसा नहीं, Teacher ही ऐसा नहीं होगा कि उसे खेल कूद में कोई रुचि नहीं है, तो वो बच्चों को कैसे सिखा पाएगा। तो पाठ्य सहगामी क्रियाएं मतलब को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी एक Teacher को आनी चाहिए। उसे भारतीय खेलों का अच्छा ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि इन खेलों में धन की आवश्यकता नहीं होती या बहुत कम होती है। धन की आवश्यकता होती ही नहीं है और जब होती है तो बहुत कम होती है। विदेशी खेलों से भी वह सुपरिचित हो, तो जो विदेश के खेल हैं उसकी भी जानकारी होना चाहिए। विद्यालय के रंगमंच से उसे लगाव होना चाहिए। वह छात्रों के साथ स्वयं क्रियाओं में भाग ले और इससे क्या होगा कि छात्र Teacher को देख करके उत्साहित होंगे, मोटिवेट होंगे और वह खुद भी किसी भी कार्यक्रम में भाग लेने का वो रुचि लेंगे सारे बच्चे। अगर एक Teacher ऐसा होगा तो बच्चे भी ऐसे ही होंगे। तो इसलिए एक Teacher को चाहिए कि वह पढ़ाई के साथ साथ और भी चीज़ों पर ध्यान दे और भी चीज़ों की जानकारी रखे।
तो दोस्तों ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें हमने एक टीचर के जो भी महत्वपूर्ण गुण होने चाहिए वो मैंने जाना है। तो आप सभी को I hope ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर आपको क्लास पसंद आई तो क्लास को लाइक शेयर करिएगा और बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको कोई डाउट है तो डाउट को ज़रूर पूछिएगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।